जब हम किसी से प्यार करते हैं ना तो हमारे अंदर एक बहुत ही उत्सुकता होती है ये जानने के लिए कि हमारा जो partner है वो हमको लेके कितना loyal है। तो इसी टॉपिक के ऊपर आज मैंने डिस्कस किया है दोस्तों, और video बहुत important लगा मुझे, तो skip मत करना, पूरा देखना ताकि आप अच्छे से समझ सको video को और अच्छे से समझने के बाद अपने ऊपर अप्लाई भी कर सको। तो चलो स्टार्ट करते हैं video को। फर्स्ट जो पॉइंट है वो है ऑप्शंस रहने के बाद भी आप प्रायोरिटी में रहोगे आपके partner के लिए। अगर आपका बंदा हो या बंदी हो, उसके पास मान लो बहुत सारे ऑप्शंस हैं, लेकिन फिर भी अगर आप उसके प्रायोरिटी में हो तो मेरे दोस्त इसका यही मतलब है कि आपका जो बंदा है या बंदी है वो आपको लेके बहुत ही ज़्यादा loyal है, क्योंकि आप हमेशा उसके प्रायोरिटी में रहते हो। कहीं अगर आपने ये बात नोटिस की है आपके relationship में तो आपका जो रिलेशन है वो बहुत loyal है, आपका जो partner है वो भी बहुत loyal है। ऐसे partner को संभाल के रखना, खो मत देना और उल्टा सीधा उसके ऊपर ब्लेम मत करना, शक मत करना कभी, क्योंकि सैकड़ों ऑप्शंस रहने के बाद भी अगर उस इंसान का प्रायोरिटी में हो आप तो इसका कुछ ना कुछ तो मतलब बनता है ना। यही मतलब बनता है कि वो आपके साथ एक सीरियस कनेक्शन में है और आपको लेके सच में सीरियस है, इसीलिए वो ऑप्शंस रहने के बाद भी आपके ऊपर ही उसका जो नज़र है या फिर फोकस है वो आप पे ही है, आपके ऊपर ही टिकी है। तो इसका सिंपल सा मीनिंग यही निकल के आता है कि वो आपको लेके बहुत loyal है, ऑनेस्ट है। तो ऐसे ऑनेस्ट partner को संभाल के रखना, खो मत देना, क्योंकि आज के डेट में ना प्यार करने वाले तो बहुत मिल जाएंगे, लेकिन ऑनेस्टी के साथ, loyality के साथ प्यार करने वाले या प्यार करने वाली मिलना मुश्किल होता है मेरे दोस्त। तो इस चीज़ को ध्यान रखना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। जो आपका है वो आपका ही रहेगा या रहेगी, ये बात बहुत ही ट्रू है और ये इसको हम कभी बदल नहीं सकते। अगर हम चाहे भी ना, कभी बदल नहीं सकते इस स्टेटमेंट को कि जो आपका है, मतलब जो आपको दिल से अपना मान चुका है या फिर मान चुकी है, मतलब उसको आप चाहे उसके साथ एफर्ट डालो उसको लेके या फिर ना डालो एफर्ट ज़्यादा, फिर भी वो आपको ही प्यार करेगा या प्यार करेगी और आपके ही पास रहेगा या रहेगी। आपको छोड़ के कभी भाग नहीं जाएगा या भाग नहीं जाएगी, ठीक है। मान लो कि आप एक बहुत मुश्किल वक्त से गुज़र रहे हो, तो वही सबसे बड़ी एग्जाम्पल होता है कि हमको असली असलियत का, असली चीज़ों का पता चल जाता है कि कौन सा असली रिलेशन है, कौन सा नकली। तो ऐसा अगर apka partner है आपके साथ निभाने वाला, तो ऐसे partner को खोना मत, संभाल के रखना, ठीक है। और जो आपका है वो आपका ही रहेगा या रहेगी, और जो आपका नहीं है, चाहे आप कितनी भी एफर्ट डाल लो, कितना भी एड़ी चोटी का जोर लगा लो मेरे भाई मेरे बहनें, वो आपका नहीं हो सकता, वो आपको छोड़ के जाएगा ही या जाएगी ही, ठीक है। आशा करती हूँ कि आप सबको aajka video पसंद आएगा, और अगर पसंद आता है तो Subscribe करो ताकि ऐसे ही वीडियोस आगे जाके भी देख सको आप, और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दो ताकि सारे जो नोटिफिकेशंस है वीडियोस के वो आपको मिलता जाए। और Subscribe करने के लिए मैंने लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे के रखी है, वहाँ पे जाके आप Subscribe कर सकते हो। जितना हो सके Like करो, Share करो, और कमेंट में जाके बताओ कि आप सबको कौन से कौन से टॉपिक पे वीडियो चाहिए यार, मैं बना दूँगी, ठीक है। तो जितना हो सके Share कर दो, क्योंकि Share करोगे तो बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको समझ नहीं आता है, तो उनका भी मदद हो जाएगा और मेरा मकसद जो है वो भी फुलफ़िल हो जाएगा। जितना हो सके सपोर्ट करो।